आयूर्वे समाधान में आपका स्वागत है। यह शरीर की कई आवश्यक्ताओं की पूर्थी करता है इसे खाने से कई बीमारियों से बचा जा सकता है पत्री हो या कैंसर सबसे बचाव करता है बत्वा जानिए इससे होने वाले फायदों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं मासिक धर्म की रुकावट की दो चम्मच बत्वा के बीज को एक गिलास पानी में उबालें उबलने पर आधा पानी बचने पर इसे च्छान कर पीने से रुका हुआ मासिक धर्म खुल कर आता है जोडों में दर्द इसके 10 ग्राम भीजों को करीब 200 मिली लीटर पानी में उबालें 50 मिली लीटर बचने पर गर्मा गर्म पीएं ऐसा एक महिने तक सुबह शाम करने से जोडों के दर्द में लाब होता है इसकी ताजी पत्यों को पीस कर हलका गर्म करें और दर्द वाले इस्थान पर बांधें इससे भी दर्द में आराम मिलता है अब बात करते हैं बत्वा का पत्री के लिए उप्योग एक गिलास कच्चे बत्वा के रस में शक्कर मिलाकर रोज पीने से पत्री गलकर बाहर निकल जाती है कब्ज में बत्वा बहुत उप्योगी होता है कैसे जानते हैं बत्वा आमार्शय को ताकत देता है और कब्ज को दूर करता है ये पेट को साफ करता है, इसलिए कब्ज बालों को बत्वा का साग रोजाना खाना चाहिए। कुछ हफते लगातार बत्वा का साग खाते रहने से हमेशा होने वाली कब्ज दूर हो जाती है। सफेद दाग, दाद, खुजली, फोड़ा, कुष्ट और तवचा रोगों में बत्वा बहुत उपयोगी है। बत्वा उबाल कर निचोड कर इसका रस पीएं और सबजी साग बना कर खाएं। बत्वा के उबले हुए पानी से तवचा को धोएं। बत्वा के कच्चे पत्ते पीश कर निचोड कर रस निकालें। दो कप रस में आधा कप तिल का तेल मिलाकर हलकी आग पर गर्म करें। जब रस खत्म होकर तेल रह जाएं तब छान कर किसी साफ शीशी में सुरक्षित रख लें और तवचा पर रोज़ा न लगाएं। इस प्रयोग को लंबे समय तक करने से सफेद दाग, दाद, खुजली, फोड़ा, कुष्ट और तवचा रोग सारे दूर हो जाते हैं। या पक कर जल्दी फूर जाएगा। ओमेगा 3 और 6 फैटी एसिट ब्रेस्ट कैंसर को रोकते हैं। आयूर्वे समाधान जीवन जीने की पद्धती है जिसमें बताएगा नुस्खे वैद्यों की राय के मताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेर कीजे आयूर्वे समाधान।